हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का स्वागत है मेरे आज के इस वीडियो सेशन में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग कुछ percentage पे बेसिक क्वेश्चन करने वाले हैं। जैसा कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, मैंने कुछ क्वेश्चन लिया है। मैं यहाँ पर आपको दस क्वेश्चन करवाऊंगा, बहुत सारे क्वेश्चन करवाऊंगा, लेकिन आज के जो वीडियो सेशन में रहेगा वो दस क्वेश्चन में करवाऊंगा, जो percentage chapter पे होगा और उसका बेसिक क्वेश्चन होगा ऑफ किसका, percentage का, जिसे हम type 1 के भी कैटेगरी में रख के percentage के type 1 में रखकर हम देखते हैं किस तरह से type 1 में क्वेश्चन percentage पे बनता है। तो चलिए सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन जैसे कि मैंने लिया है कि if eighty percent of A equal है फिफ्टी परसेंट ऑफ बी, ठीक है, एंड बी इक्वल है x percent of A, then the value of x is. तो पहला क्वेश्चन ये है हमारा, ठीक है, जिसका हम सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए क्या बोला है कि अस्सी प्रतिशत अस्सी परसेंट किसका, ए का, बराबर है किसके, फिफ्टी परसेंट ऑफ बी का। यहाँ तक डाटा मैंने अभी तक लिया है, ठीक है। तो इसको बदलना है, तो देखिए percentage का मतलब क्या होता है, वन बटे सौ होता है, ठीक है, ये होता है। तो मैं यहाँ से percentage हटा के वन बटा सौ लगा सकता हूँ, तो अस्सी हो गया वन बटा सौ, ऑफ बदल गया का इंटू में ए बराबर फिफ्टी, यहाँ भी percentage के लिए इसमें इंटू कर देता हूँ तो one fifty fifty by hundred हो जाएगा, और ऑफ बदलता है मल्टीप्लाई में बी, ठीक है। तो यहाँ से दोनों बराबर में है तो हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, यहाँ से जीरो से जीरो कट जाएगा, तो बचेगा आठ ए बराबर पाँच बी। इसको अब हम रेशियो में चेंज कर लेते हैं, तो ए इधर से बी आ गया नीचे, पाँच यहीं रहा और आठ आ गया इस तरफ, इंटरचेंज कर दिए। तो ये अब हमारा क्या बन गया, ये हमारा रेशियो भी बन गया, और ए का मान हो गया पाँच और बी का मान हो गया आठ, ठीक है। तो अब इस वैल्यू को क्या बोल रहा है, एक एक इक्वेशन आपको यहाँ पर है, है ना, तो इस इक्वेशन में बस इस वैल्यू को पुट कर देना है। तो देखिए वो क्या दिए लिखा हुआ है नाउ, तो लिखा हुआ है कि b बराबर है x प्रतिशत ऑफ a, है ना। बस अब ये जो a का मान है b का मान है, बस इस डाटा में आप रख दो तो आपका x का मान आ जाएगा। तो देखो b का मान कितना एट, x का मान है प्रतिशत के बदले हम जानते हैं कि हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर सकते हैं वन बाय हंड्रेड से, ऑफ बदलता है इंटू में, और a का मान कितना है पाँच।
हो गया। आप सब वैल्यू को इधर भेज दो क्योंकि हमको x का मान चाहिए, तो x इधर लिख लिए और ये सौ को इधर भेज दिए तो आठ सौ, और ये पाँच इंटू में तो ये डिवाइड में, ठीक है। तो ये पाँच से एक बार में काट दिए तो दस बार में कटेगा, तो हो जाएगा अस्सी गुना में दो, तो यहाँ कितना हो गया एक सौ साठ। देखिए x का वैल्यू मांगा था तो x का वैल्यू हमारा यहाँ पर आ भी गया, ठीक है। तो x का वैल्यू हमारा आ गया। अब हमारा दूसरा क्वेश्चन है, तो आपको समझ में आया हो तो आप इस तरह से देखिए एग्जाम मैं यहाँ पर आपको पुटअप करने सिखा रहा हूँ। एग्जाम में आप जब प्रैक्टिस करोगे आप बोलोगे कि ये बड़ा है बड़ा नहीं है, प्रैक्टिस करोगे तो ये शॉर्ट हो जाता है। आपको बताने के लिए मैं बस इस तरह डिटेल में बता रहा हूँ कि आप सीखो कि कैसे percentage में अप्रोच होता है सॉल्व करने का। आप देखिए सेकंड क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन हो गया होगा, तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर बनाते हैं, ठीक है। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if x is अस्सी प्रतिशत ऑफ वाई, क्या बोला कि x जो है x जो है अस्सी प्रतिशत है y का, तो what percent of x is y। तो बताना है कि जो क्या प्रतिशत है x का, मतलब what percent of x is y, तो मतलब x जो है कितना प्रतिशत है y का, ठीक है। तो चलिए पहला देखिए एक इक्वेशन यहाँ से बनेगा कि x जो है है कितना अस्सी प्रतिशत ऑफ y, एक इक्वेशन बना। तो इसको हम बदल लेते हैं क्योंकि अभी हम percentage का मान पढ़ के आए कितना होता है वन बटे हंड्रेड होता है, तो इसको हम बदल लेते हैं गुना y, ठीक है। देखो अब हमको ये हो गया, तो रेशियो में बदल लेते हैं, तो एक जीरो से एक जीरो खत्म, तो x बटा दस इंटू वाई, तो यहाँ से दो से काटेंगे चार बार, दो से काटेंगे पाँच बार में, और ये हो गया इंटू में y। अब रेशियो बना लेते हैं एक्स वाई का, ये हो गया चार बटा पाँच, ये हमारा x और y का वैल्यू बोल सकते हैं कि x का वैल्यू चार है और y का वैल्यू पाँच है। अब हमारा जो क्वेश्चन पूछा है नाउ क्या पूछा है कि वाट प्रतिशत ऑफ x is Y, कहने का मतलब है कि y जो है x का, इस पे ध्यान दीजिएगा, का किस पे पूछा है वो का जिसमें लगा रहेगा, का ऑफ मतलब का जिसमें भी लगा रहेगा वो किस में जाएगा, बेस में जाएगा, ठीक है, डिनोमिनेटर में जाएगा। फ्रैक्शन अगर इसको हम लिखते हैं तो जो का जिसके साथ लगा रहेगा वो कहाँ जाएगा, बेस में, याद रखना है। और जिस पे पूछा है वो ऊपर जाएगा सीधा, इसका मतलब ऑफ का मतलब है कि वो बेस में जाएगा। तो y का मान किसके रेफरेंस में चाहिए, आधार पे चाहिए, बेस में चाहिए, x के आधार पे। तो बोल रहा है कि वाट प्रतिशत होगा, तो अब प्रतिशत पूछ रहा है तो x से इंटू, ठीक है। तो देखिए y का मान कितना है पाँच, और x का मान कितना चार और ये हंड्रेड। अब प्रतिशत का साइन, ये से ये कट गया कितना बार, पच्चीस बार में, तो पाँच गुना पच्चीस तो कितना बना वन टू फाइव परसेंट। तो उत्तर आ गया कि y जो है y जो है x के तुलना में कितना प्रतिशत है, तो वन ट्वेंटी फाइव प्रतिशत है। ठीक है, समझ में आया। तो इस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं, इस तरह से अप्रोच लगाते हैं फ्रैक्शन का। तो और क्वेश्चन लेते हैं, आप देखिए आगे क्वेश्चन में बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा और चौथा है। तो यहाँ पर देखिए तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है आपका कि क्वेश्चन मैं पढ़ के समझाता हूँ। If eight percent of x is the same as four percent of y, क्या बोला कि आठ प्रतिशत जो है ऑफ एक्स का वो बराबर है, सेम है कितना के, चार प्रतिशत ऑफ वाई के। और हम लोग जानते हैं कि परसेंट को हम चेंज कर सकते हैं फ्रैक्शन में कैसे, वन बटा हंड्रेड से। ठीक है, इस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर एट को मल्टीप्लाई कर दे वन बटा हंड्रेड से तो एट बाई हंड्रेड हो जाएगा, ऑफ बदलता है इंटू में एक्स बराबर, यहाँ भी हम ऐसे कर सकते हैं चार बटा मतलब चार बाय में हंड्रेड ऑफ वाई हो गया। अब देखो दोनों तरफ बराबर है तो ये से ये कट गया, तो यहाँ से बचा एट एक्स बराबर फोर और ये इंटू है तो अब डायरेक्ट मैं गुना कर देता हूँ चार को वाई से फोर वाई। ठीक है, और इधर से हो गया, अगर हमको रेशियो में बदलना है तो y को इधर ले आए तो यहाँ बचा आप चार, इधर से आठ को इधर भेज दे तो ये हमारा रेशियो बन गया एक्स वाई का। इसको काट देते हैं तो एक और दो बार में कटेगा, तो हमारा x और y का मान कितना आ गया वन बाय टू। तो ये x का मान वन और y का मान टू हो गया। ठीक है, अब देखिए आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। Then तब बीस प्रतिशत of x is the same as, तो बीस प्रतिशत जो x का वो किसके, उसका वैल्यू क्या आएगा, तो ये बताना है। तो आप देखते हैं इसका सॉल्व करते हैं कि बीस प्रतिशत ऑफ x किसके बराबर होगा, यही पूछ रहा है। तो देखिए बीस प्रतिशत ऑफ x ये क्वेश्चन है आपका, तो बीस प्रतिशत को हम बीस बटा हंड्रेड में बदल दिया ऑफ x, तो एक से इसको बीस बार में काटेंगे तो पाँच बार में इंटू एक्स। अब देखो x का यहाँ मान पुट कर देते हैं। ठीक है, तो x का मान यहीं से निकलेगा, तो x का मान निकालने के लिए y को क्या होगा, इधर भेजना होगा, तो y और टू ये हो गया x का मान, क्योंकि हमको x का मान इस इक्वेशन में पुट करना है, तो यहाँ से इक्वेशन में यहाँ पुट कर देते हैं इसका मान, तो क्या हो जाएगा वाई बाय टू हो जाएगा। तो हमारा यहाँ से बनेगा वाई बटे दस में, ठीक है। इसको आप कैसे लिख सकते हो, इसको अगर हमको percentage में लिखना है तो इसे हम लिख सकते हैं कि दस परसेंट ऑफ वाई। क्यों, देखो दस परसेंट ऑफ वाई हम इसको, इस डाटा को हम इस तरह से भी कन्वर्ट करके लिख सकते हैं। कैसे, तो देखिए अगर हम इस डाटा को सॉल्व करें तो इतना आ जाना चाहिए। तो देखिए दस परसेंट ऑफ वाई, एक जीरो से एक जीरो खत्म, तो वाई बटा दस आया। यही देखिए इस डाटा को हम सॉल्व करते ये आ गया, इसलिए हम इस डाटा को इस तरह से भी लिख सकते हैं। ऑप्शन में आपको ये है मिलेगा इस तरह से कन्वर्ट करने के लिए, तो इस तरह से हम लिख सकते हैं। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से समझ सकते हो आप। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ पे बढ़ते हैं। क्या है, if one twenty is twenty percent of a number. क्या बोला कि यदि एक सौ बीस जो है बीस प्रतिशत ऑफ ए नंबर किसी नंबर का है, then एक सौ बीस प्रतिशत of that number will be क्या होगा। तो देख लेते हैं, एक सौ बीस जो है है बीस प्रतिशत किसी नंबर का, कोई नंबर है वो उसको हम पी मान लिए, ठीक है। तो इसको पहले सॉल्व करते हैं, तो ये कट गया पाँच बार में, तो पी बराबर क्या निकला एक सौ बीस, एक सौ इस फाइव को इधर भेज दिए तो इंटू हो जाएगा, क्योंकि इधर डिवाइड में तो इधर जाके इंटू हो जाएगा। तो P का P हमारा जो भी है वो निकल गया, हम इसको मल्टीप्लाई नहीं करेंगे नहीं तो बड़ा वैल्यू हो जाएगा, काटने में दिक्कत होगा। तो ये हो गया। अब इसी नंबर का आपको क्या पूछा है कि then x one twenty percent of that number, यही नंबर है, ये जो P है इसी को पूछ रहा है कि एक सौ बीस अब उसका कितना होगा। तो बस कुछ नहीं, इसी में एक सौ बीस पूछा है तो एक सौ बीस परसेंट इसका निकाल देंगे, ठीक है। तो एक जीरो से एक जीरो खत्म, पाँच से दो बार में, दो से छः बार में, तो वन ट्वेंटी गुना में छः, पी का मान आ जाएगा कि वन नंबर का एक सौ बीस प्रतिशत क्या है, तो जीरो छः दो बारह छः दो सात, ये आपका पी। इसी नंबर पी नंबर तो देखिए आपका नंबर ये था, यहाँ आ गया था, लेकिन उसका एक सौ बीस परसेंट कितना होगा, एक सौ बीस परसेंट सात सौ बीस होगा, ये आपका उत्तर होगा, ठीक है। तो आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो आगे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों पाँच और छः। तो पाँच में क्या अप्रोच होगा percentage का, तो देखते हैं सॉल्व करने का अप्रोच, और हमारा छः में भी देखेंगे। तो देखिए पांचवा क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, पहले कुछ क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं।
If x is less than y by fifty percent, मतलब twenty five twenty five percent, मतलब x जो है y से पच्चीस परसेंट छोटा है, then y exceed x by, तो y जो है x से कितना बड़ा है ये आपको पता करना है percentage में। तो देखिए इसको मैं लिखता हूँ, ठीक है। क्या है कि आपको यहाँ पर percentage का रेशियो, percentage का जो फ्रैक्शन टू percentage टेबल है वो आपको याद होना चाहिए, तब वो इससे आप आसानी से अप्रोच कर सकते हो। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ कि पच्चीस परसेंट का मतलब कितना होता है, वन बटे फोर, ये हो गया percentage का फ्रैक्शन, ठीक है, वन बटा फोर फ्रैक्शन होता है। तो ये जो होता है ये आपका क्या होता है, ओरिजिनल वैल्यू होता है या ओरिजिनल नंबर होता है, या ओरिजिनल नंबर लिख देता हूँ सही रहेगा। ये ओरिजिनल नंबर होता है और ये क्या होता है, ये परसेंट वैल्यू होता है। ये कितना होता है, यही आपका है पच्चीस परसेंट। ये पच्चीस परसेंट का वैल्यू जो है ये ऊपर वाला होता है जो न्यूमिनेटर ये न्यूमिनेटर में होता है, ठीक है, जो ठीक है। तो ये जो इस पच्चीस परसेंट को हम जो फ्रैक्शन में बदले वन बटा फोर में, तो जो नीचे होता है वो ओरिजिनल वैल्यू होता है, जो ऊपर होता है ये तो उसे पच्चीस प्रतिशत, वही वन जो है वो ये वन किसका वैल्यू है, पच्चीस प्रतिशत का वैल्यू है फ्रैक्शन में, ठीक है। तो बोल रहा है कि x जो है, x इसका रेशियो बना लेते हैं, मान लीजिए इस तरह से x ratio y के अनुपात में लिख लिए, रेशियो के फॉर्म में लिख लिए, ठीक है। तो x जो है लेस है, लेस देन y, x जो है लेस है, कम है, x क्या है, कम है y से, कितना, पच्चीस प्रतिशत कम है। तो पच्चीस प्रतिशत का भी मान बताए कितना कम है, वन कम है। ओरिजिनल वैल्यू कितना है, चार, तो चार ये है, उससे कितना कम है, एक कम है, ठीक है। ये इसमें से ओरिजिनल वैल्यू हम घटा देंगे तो चार हो गया y है और x कितना हो गया, तीन हो गया। अब पूछ रहा है कि y जो है x से कितना ज़्यादा है, तो ज़्यादा आपको दिख रहा है, ये देखो कितना ज़्यादा है, प्लस y जो है x से कितना ज़्यादा है, प्लस वन ही तो ज़्यादा है, तो प्लस वन ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, पूछ रहा है कि y जो है किससे ज़्यादा है, x से ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, x से, तो x से ज़्यादा तो x कहाँ चल जाएगा, नीचे, ठीक है। लगा देंगे प्रतिशत का मान, तो क्या हो जाएगा, इसको इसके काटने बैठोगे तो आपको रेशियो याद रहना चाहिए कि सौ बटा तीन का जो percentage होता है उसका मान होता है थ्री थ्री वन से या थ्री परसेंट, या इसी को डेसिमल में बोलना तो three three point three three percent होता है। ये आपका उत्तर हो गया कि y जो है x से कितना ज़्यादा है, तो तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट है। ठीक है, तो इस तरह से धीरे धीरे आप देखना, अभी मेरा पहला video है मैथ पे, तो आपको थोड़ा समझने में दिक्कत हो सकता है, लेकिन आप मेरे वीडियो के साथ बने रहोगे तो समझने लगोगे। ऐसे भी अगर आप कहीं भी थ्योरी पढ़े होगे, थोड़ा थोड़ा सा भी पढ़े होगे तो आपको समझ में आएगा। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स पे बढ़ते हैं। तो बोलता है यहाँ पर if P प्रतिशत of P is thirty six, ये आपका एक इक्वेशन यहाँ पर है, then P is equal to, तो P का आपको वैल्यू बताना है। तो देखिए इसको मैं बदल लेता हूँ कि P प्रतिशत of P is equal to thirty six. Percent को मैंने बोला कि इसका मान कितना है, वन बटा हंड्रेड है, तो वन बटा हंड्रेड को P से गुना कर देंगे तो P बटा हंड्रेड हो जाएगा और इंटू में P और थर्टी सिक्स हो गया। आप देखिए P का स्क्वायर हो जाएगा और थर्टी सिक्स हो सकता है क्योंकि P P one one value है तो स्क्वायर हो गया। ठीक है, क्योंकि वन वन क्या होता है जुड़ जाता है तो वह स्क्वायर बन गया। अब देखिए पी स्क्वायर को इधर रखे और हंड्रेड को राइट साइड भेज दिए तो हमारा ये बन गया। तो गुना करेंगे तो थर्टी सिक्स और स्क्वायर, ये हमारा इक्वेशन। लेकिन हमको किसका वैल्यू चाहिए, पी का चाहिए ना कि पी स्क्वायर का चाहिए। तो पी का चाहिए तो स्क्वायर जब उधर जाता है, स्क्वायर जब कन्वर्ट होता है बराबर तो उस किस में कन्वर्ट हो जाता है, रूट में। तो इसको उधर ले जाएंगे तो क्या इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, रूट में। ठीक है, तो और रूट करेंगे तो सिक्स गुना सिक्स, दस गुना दस और रूट, तो कितना होगा सिक्स और दस, तो पी का मान कितना आ गया साठ। ये आपका क्या हो गया, उत्तर हो गया। ठीक है, तो जो पूछा क्वेश्चन कि P percent of P is thirty six, then P का मान बताइए, तो ये सॉल्यूशन है, P का मान आ गया। आपको आप तैयारी करते हो, मैं भी जानता हूँ कि तैयारी में शॉर्ट में बताया जाता है, ये शॉर्ट में मैं भी बता सकता हूँ, लेकिन मैं सोच रहा हूँ जो चैनल बनाया हूँ कि जो फ्रेशर हैं, जो फ्रेशर लोग हैं, जो मैथ में कैसे अप्रोच होता है वो कैसे सीख सके, मैं उसी के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो जैसा जिसको जैसा है वो देख सकते हैं मेरा वीडियो पे सीखने के लिए। ठीक है, तो देखो छः तक कंप्लीट कर लिया, आज के सेशन में दस क्वेश्चन रहेगा।
तो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन और एट। तो सेवन और एट को देखिए सॉल्व करते हैं। क्या बोल रहा है seven, two is what of fifty percent, मतलब दो जो है फिफ्टी परसेंट का कितना है। तो देखिए इस ऑफ है ना लगा हुआ, मतलब दो का कंपेरिजन किस पे हो रहा है, पचास के बेस में, मतलब पचास को बेस मान के दो का कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे, दो का मतलब बेस में जाएगा और इतना, तो पचास percentage लिखना है। तो two is what of fifty percent, मतलब दो जो है फिफ्टी परसेंट का कितना है, तो दो जो कितना है, तो देखिए ये हो गया प्रतिशत में बदल लिए, तो यहाँ से कट गया दो बार में, तो ये चार प्रतिशत, मतलब दो जो है फिफ्टी परसेंट का कितना है प्रतिशत में, चार परसेंट है, ठीक है। देखो आप लोग को थ्योरी पता होगा इसलिए मैं उतना थ्योरी नहीं पढ़ाया, डायरेक्ट क्वेश्चन अप्रोच करना सिखा रहा हूँ। थ्योरी होता क्या है कि अगर आपको देखो, अगर आपको percentage से फ्रैक्शन में जाना है, ठीक है, तो फ्रैक्शन से percentage में जाना है तो वन बटा हंड्रेड से जो भी नंबर है उसको क्या करते हैं, वन बटा हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। और अगर हमको बैक आना है, फ्रैक्शन टू percentage आना है, मतलब फ्रैक्शन से किस में आना है, percentage में आना है, तो क्या कर देते हैं, सौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए यही बात है कि हमको किस में जाना है, फ्रैक्शन से जाना है percentage में, तो कितना किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सौ से कर रहे हैं, और percentage का वैल्यू लगाते हैं, तो देखो इसलिए लगाया है, ठीक है। तो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा, अगर आप थ्योरी कहीं से भी कंप्लीट किए होंगे तो आपको और अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। अब देखिए आठ नंबर पे चलते हैं, टू बटा three is what percent of y. अब इसमें कंफ्यूजन क्या होता है इस लैंग्वेज में कि हम समझ ही नहीं पाते हैं कि किसको बेस माने, ठीक है। तो बेस आपको एक छोटा सा ट्रिक है, बेस बस उसी को मानना जिसके साथ ऑफ लगा रहेगा, वो कहाँ चला जाएगा, बेस में, ठीक है। उसके आधार पर इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, टू बटा थ्री, अब बेस किसको माना, ऑफ वाला को, तो ये चला जाएगा नीचे। अब किस में कन्वर्ट करना है, प्रतिशत। तो अभी हम प्रतिशत में देखिए फ्रैक्शन से किस में जाना है, प्रतिशत में जाना है, तो किससे मल्टीप्लाई करना है, हंड्रेड से, और प्रतिशत का साइन लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ से देखो अगर मैं इसको बदलूँ तो ये इस पे जाता है जंप करके, और ये इस पे जाता है, तो टू बटे थ्री और थ्री बटा वन, और यहाँ से प्रतिशत, तो ये दो से तीन से तीन खत्म, और ये दो बचा और इंटू वन, तो ये कितना होगा, टू हंड्रेड।
तो जो, जो पूछा कि टू बटा थ्री है कितना परसेंट प्रतिशत है वन बटा थ्री का, तो इस तरह से आप अप्रोच करोगे तो आंसर आएगा दो प्रति टू हंड्रेड प्रतिशत है। ठीक है, तो आठ नंबर तक हम लोग ने कंप्लीट कर चुका है। अब आगे चलते हैं। तो हमारा अब नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों नौवां, नाइन्थ और टेंथ। तो देखते हैं नाइन क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है। If if ten प्रतिशत of M is the same as twenty प्रतिशत of N, then M ratio N is equal to, क्या बोला कि दस प्रतिशत ऑफ एम जो है सेम है कितना का वैल्यू के बीस प्रतिशत ऑफ एन। ठीक है, ये आपका एक इक्वेशन इस तरह से है। तो मैंने बोला कि प्रतिशत का मान हटाने के लिए कितना से मल्टीप्लाई करना होगा उस नंबर को वन बटा हंड्रेड से। तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन बटा हंड्रेड गुना एम बराबर ट्वेंटी बटा हंड्रेड गुना एन होगा। अब हम इधर से सब सेम है इंटू में, तो ये हंड्रेड से हंड्रेड खत्म, जीरो से जीरो खत्म। तो यहाँ आया एम को वन से गुना करेंगे तो एम बराबर और टू एन आ जाएगा। रेशियो में अगर कन्वर्ट करना है एम और एन का अगर रेशियो में वैल्यू चाहिए तो टू बटा वन, तो ये आ गया एम और एम और एन का वैल्यू, एम का मान टू, एन का वैल्यू वन आ गया। अब आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, then M ratio N is equal to, सही है रेशियो पूछा है तो हम रेशियो को फ्रैक्शन में ऐसे लिखते हैं और अगर रेशियो को सिंबल में लिखना है तो इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो यही आपका उत्तर आ गया, एम रेशियो एन का वैल्यू आएगा टू रेशियो वन। ठीक है, तो PERCENTAGE लगाकर हम कैसे सॉल्व कर रहे हैं देख रहे हैं आप लोग। बस अभी आपके लिए बेसिक क्वेश्चन है तो PERCENTAGE का बस इस पे अभी चल रहा है, इस एक छोटे से फॉर्मूला पर चल रहा है कि रेशियो PERCENTAGE का मान क्या होता है वन बटा हंड्रेड। अब दसवां नंबर क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन है, तो चलिए इसको भी समझते हैं। The ratio five ratio four express as a percent equal to, क्या बोला कि जो रेशियो आपको पाँच रेशियो चार है उसको एक्सप्रेस करके दिखाइए कि PERCENTAGE में उसका वैल्यू कितना बराबर आएगा। तो रेशियो हमारा कितना है फाइव बटा चार। ठीक है, ये रेशियो को हम फ्रैक्शन में इस तरह से लिखते हैं। अब इसको PERCENTAGE में बदलना है तो अभी आपको मैंने बोला था कि अगर आपको फ्रैक्शन को किस में चेंज करना है, PERCENTAGE के वैल्यू में चेंज करना है, तो उसमें कितना से इंटू कर देना है, हंड्रेड से इंटू करके उसमें सिंबल लगा देना है percentage का। तो यहाँ पर क्या करेंगे, ये फ्रैक्शन है, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके percentage का सिंबल लगा दिए। अब चार से सौ कितने बार में, पच्चीस बार में कट गया, तो पाँच गुना पच्चीस प्रतिशत, तो कितना आ गया, पाँच पच्चीस वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया। कहने का मतलब है कि ये जो रेशियो है फाइव रेशियो फोर का percentage में कितना मान आएगा, वन ट्वेंटी फाइव परसेंट मान आएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग को आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। लाइक चैनल को ये अगर वीडियो अच्छा लगा हो कंसेप्ट तो आप लाइक भी कर सकते हो वीडियो को। तो आज मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन लाया। इस इस चैनल पे इसी तरह से मैथ का percentage chapter कंप्लीट होगा, ठीक है। तो आपको अच्छा लगे तो आप चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो वीडियो के साथ बने रहने के लिए। तो thanks for watching.